नमस्कार। उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत शिक्षा विभाग में तमाम महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन जारी किए गए हैं। कौन-कौन से ऐसे पद हैं, किस पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं, क्या इसकी शैक्षिक योग्यता रखी गई है, चलिए आगे जानते हैं। सर्वप्रथम देखिए, आप सभी लोगों के समक्ष में उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत एक और महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन लेके आ गया हूँ। पहले सर्वप्रथम हम नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे। आपका प्रोफेसर पद के लिए जारी किए गए हैं टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की अगर मैं बात करूं 32 पद जारी किए गए हैं डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के अंतर्गत। और associate professor academic pay level 13 A के अंतर्गत टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो इसमें जारी किए गए हैं 63 पोस्ट। और इसी तरीके से अगर मैं असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों के बात करूं जहां पर अकेडमिक पे लेवल 10 है और इसके लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपके जारी किए गए हैं 108। बाकी आपका टेन ईयर पोस्ट है योगा के लिए एक पद इसके अंतर्गत जारी किया गया है। इस तरीके से आपका प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर व असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 203, 204 जारी की गई हैं। चलिए अब बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। सबसे आगे और सबसे पहला जो नोटिफिकेशन आपका रिलीज किया गया है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय के अंतर्गत रिलीज किया गया है for the post of teaching faculty के लिए। यहाँ पर आपका प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर व असिस्टेंट प्रोफेसर टीचिंग फैकल्टी के लिए पद जारी किए गए हैं। 25/1/2023 की डेट में अपडेट किया है गया है आपका नोटिफिकेशन। नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया वो भी आगे डिस्कशन करेंगे। सो यहाँ पर जानकारी दिया गया है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी जो कि आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, इसके अंतर्गत इन्वाइट किए गए हैं online application from eligible candidate for the following teaching post to be filled by direct recruitment on the regular basis. Regular basis यहाँ पर जानकारी दिया गया है, परमानेंट आपका पोस्ट रहने वाला है, रेगुलर बेसिस की जानकारी यहाँ पर मेंशन की गई है। नेम ऑफ पोस्ट की बात करें, प्रोफेसर के लिए एकेडमिक पे लेवल 14 रखा गया है, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं according to the UGC norms, और यही है। और अप्रॉक्सीमेटली 1,44,200 से आपका स्टार्टिंग सैलरी स्टार्ट होता है। प्रोफेसर के पद जारी किए गए हैं school of agriculture and allied science के अंतर्गत, हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट ऑफ हार्टिकल्चर के अंतर्गत 1 पद जारी किया गया है। फॉर the candidate unreserved के लिए एक पद जारी किया गया है। School of art communication and language के अंतर्गत इंग्लिश में आपका एक पद जारी किया गया ओबीसी कैटेगरी के लिए। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में एक पद जारी किया गया अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। इसी तरीके से school of earth and science के अंतर्गत defence strategic and geopolitical study के अंतर्गत एक पद जारी किया गया अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, और ज्योग्राफी के अंतर्गत एक पद जारी किया गया प्रोफेसर पद पर, यह आपका ओबीसी कैटेगरी के लिए जारी किया गया। जियोलॉजी के अंतर्गत डिपार्टमेंट ऑफ जियोलॉजी में 1 पोस्ट है, यह आपका जारी किया गया एसटी कैटेगरी के लिए। इसी तरीके से स्कूल ऑफ एजुकेशन में एजुकेशन डिपार्टमेंट में 1 पोस्ट प्रोफेसर के लिए ओबीसी कैटेगरी के लिए, एंड फिजिकल एजुकेशन में भी ओबीसी कैटेगरी के लिए एक पद जारी किया गया। School of engineering and technology के अंतर्गत 1 पोस्ट है आपका कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में, वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में भी 1 पद रखा गया है फॉर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपका 1 पोस्ट जारी किया गया है, आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज इसे चेकआउट कर सकते हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो कि रखा गया है। एंड आपका नेक्स्ट जो आप इंस्ट्रूमेंटेशन में रखा गया इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में, वो आपका एससी कैटेगरी के लिए है, और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपका जनरल कैटेगरी के लिए एक पद रखा गया है प्रोफेसर पोस्ट के लिए। School of humanity and social science के अंतर्गत भी एक पद रखा गया है for the post of SC candidate के लिए। डिपार्टमेंट ऑफ एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत इकोनॉमिक्स में आपका डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स में वन पद रखा गया है फॉर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। आपका एंसेंट हिस्ट्री एंड आर्कियोलॉजी यानी पुरातत्व विभाग के अंतर्गत आपका जारी किया गया एक पद जो कि आपका ओबीसी के लिए है और इसमें इन्वायरमेंटल एंड आर्कियोलॉजी के अंतर्गत वन पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। हिस्ट्री के अंतर्गत आपका पद जारी किया गया एक पद एसटी कैटेगरी के लिए, पॉलिटिकल साइंस के लिए एक पद जारी किया गया वो पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए है। सोशोलॉजी के अंतर्गत एक पद जारी किया गया जो कि आपका ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए रिजर्व है। स्कूल ऑफ लॉ के अंतर्गत आपका डिपार्टमेंट ऑफ लॉ में वन पोस्ट जारी किया गया वो आपका जारी किया गया ओबीसी कैंडिडेट के लिए। स्कूल ऑफ लाइफ साइंस के अंतर्गत आपका प्रोफेसर पद पर पद जारी किए गए हैं एससी कैटेगरी के लिए, department of botany and microbiology के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका माइक्रोबायोलॉजी के लिए डिपार्टमेंट ऑफ माइक्रोबायोलॉजी में वन पोस्ट है, यहाँ पर इसकी जानकारी दिया गया है कौन सी कैटेगरी के अंतर्गत आता है, ओबीसी कैटेगरी के लिए जारी किया गया है। एंड जूलॉजी के अंतर्गत भी एक पद है वो भी आपका ओबीसी कैटेगरी के लिए जारी किया गया है। स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के अंतर्गत आपका टू पद जारी किए गए हैं फॉर अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए और एक पोस्ट आपका है एस एससी कैंडिडेट के लिए। और टूरिज्म में भी वन पोस्ट जारी किया गया for the post of unreserved central mountain tourism and hospitality study department के अंतर्गत। स्कूल ऑफ साइंस में केमिस्ट्री में वन पोस्ट रखा गया है एससी के लिए, होम साइंस में वन पोस्ट है प्रोफेसर के लिए एससी के लिए। एंड फार्मास्यूटिकल साइंस में वन आपका टू पोस्ट रखी गई हैं, वन पोस्ट आपका एसटी के लिए, वन पोस्ट आपका ओबीसी कैंडिडेट के लिए है। इसी तरीके से आपका स्टैटिक्स के अंतर्गत डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिक्स में आपका वन पोस्ट है अनरिजर्व के लिए, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। टोटल आपका प्रोफेसर पद पर थर्टी टू पदों पर ये भर्ती विज्ञापन जारी किया गया, जिसमें अनरिजर्व के लिए दस पद हैं और एससी के लिए छः पद हैं, एसटी के लिए तीन पद हैं, ओबीसी के लिए नौ पद हैं और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए तीन पद जारी किए गए हैं और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए वन पोस्ट जारी किए गए हैं। इसी तरीके से आपका जानकारी दिया गया है। Name of post associate professor का एकेडमिक पे लेवल थर्टीन ए है, थर्टीन ए और मिनिमम आपका according to UGC norms one lakh thirty one thousand four hundred approximately starting हो जाता है सैलरी। और इसके अंतर्गत डिपार्टमेंट डिवाइड किए गए हैं। School of agriculture and allied science के अंतर्गत फॉरेस्ट्री में आपका department of forestry and natural resource के अंतर्गत वन पोस्ट है आपका ओबीसी कैंडिडेट के लिए वो डिवाइड किया गया है। Plant and physiology, biophysical plant and physiology के अंतर्गत वन पोस्ट, टू पोस्ट हैं, वन पोस्ट आपका अनरिजर्व के लिए है, ओबीसी के लिए डिवाइड किए गए हैं। हार्टिकल्चर के लिए वन पोस्ट है आपका, वो आपका डिवाइड किया गया एसटी कैंडिडेट के लिए। नेक्स्ट आपका एसोसिएट प्रोफेसर के अंतर्गत school of art and communication and language के अंतर्गत ड्राइंग एंड पेंटिंग में डिवाइड किया गया, वन पोस्ट आपका फॉर the unreserved candidate के लिए है। और हिंदी के अंतर्गत आपका तीन पद जारी किए गए हैं आपका ST, OBC and PWBD candidate के लिए। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में टू पोस्ट हैं, एसटी एंड ओबीसी कैटेगरी के लिए डिवाइड किए गए हैं जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन के। और लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में भी वन पोस्ट है आपका जारी किया गया है जो कि आपका ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। इसी तरीके से आपका म्यूजिक एंड संस्कृति में भी पद जारी किए गए हैं जो कि आपके डिवाइड किए गए हैं ओबीसी कैंडिडेट के लिए। स्कूल ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत टू पोस्ट हैं, एक अनरिजर्व के लिए, एक ओबीसी कैंडिडेट के लिए ये रिजर्व किए गए हैं। उसके बाद स्कूल ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत आपके पद डिवाइड किए गए हैं Defence strategic and geo political study में आपका department of defence strategic and geo political study में तीन पद जारी किए गए हैं, दो अनरिजर्व के लिए, एक ओबीसी के लिए है। ज्योग्राफी में पोस्ट जारी किए गए हैं आपका टू पोस्ट है, एक जनरल के लिए, एक ओबीसी के लिए है। एंड आपका नेक्स्ट जियोलॉजी में है वन पोस्ट है अनरिजर्व के लिए। एंड नेक्स्ट आपका remote sensing and GIS application में वन पोस्ट है, वो आपका ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए डिवाइड किए गए हैं। स्कूल ऑफ एजुकेशन में भी वन पोस्ट है आपका, एजुकेशन में आपका वन पोस्ट है ओबीसी के लिए। नेक्स्ट आपका फिजिकल एजुकेशन में वन पोस्ट अनरिजर्व के लिए है। योगा में आपका वन पोस्ट ओबीसी कैंडिडेट के लिए है। इसी तरीके से स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में पद आपका डिवाइड किए गए हैं। कंप्यूटर साइंस में आपका department of computer science and engineering में पद जारी किए गए एक, जो कि आपका ओबीसी कैंडिडेट के लिए है। नेक्स्ट आपका कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में वन पोस्ट डिवाइड किया गया है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में टू पोस्ट हैं, वन अनरिजर्व के लिए, वन एससी कैंडिडेट के लिए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में वन आपका ओबीसी के लिए रखा गया है। नेक्स्ट आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग है तो डिवाइड किया गया है ओबीसी कैंडिडेट के लिए। इसी तरीके से आपका पोस्ट डिवाइड किए गए हैं school of humanity and social science के अंतर्गत टू पोस्ट रखी गई हैं, फोर वन पोस्ट आपका अनरिजर्व एंड एससी कैंडिडेट के लिए। इकोनॉमिक्स में टू पोस्ट हैं। हिस्ट्री में आपका तीन पद रखे गए हैं, टू पोस्ट अनरिजर्व के लिए, एक पोस्ट आपका एसटी कैंडिडेट के लिए। इसी तरीके से पॉलिटिकल साइंस में आपके पद जारी किए गए हैं दो, सोशल वर्क में वन पोस्ट है, सोशोलॉजी में आपका वन पोस्ट है, स्कूल ऑफ लॉ में बायोटेक्नोलॉजी में वन पोस्ट है, बॉटनी में वन पोस्ट है, माइक्रोबायोलॉजी में वन पोस्ट है, इन्वायरमेंटल साइंस में आपका वन पोस्ट है, जियोलॉजी में आपका वन पोस्ट रखी गई। स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के अंतर्गत बिजनेस मैनेजमेंट के अंतर्गत दो पद हैं आपका एसोसिएट प्रोफेसर के लिए, टूरिज्म में एक पद है और होटल मैनेजमेंट के अंतर्गत तीन पद आपके जारी किए गए हैं। नेक्स्ट आपका स्कूल ऑफ साइंस के अंतर्गत फिजिकल केमिस्ट्री में टू पोस्ट हैं। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री में वन पोस्ट है, केमिस्ट्री में आपका वन पोस्ट है, मैथमेटिक्स में वन पोस्ट है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में वन पोस्ट है, फार्मास्यूटिकल साइंस में आपका वन पद रखा गया है, फिजिक्स में आपका डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में वन पोस्ट है। इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हैं। इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 63 जारी किए गए हैं, 24 आपका अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, 9 पोस्ट आपका एससी कैंडिडेट के लिए है, 6 पद आपका एसटी कैंडिडेट के लिए, 16 पद आपका ओबीसी के लिए है, 6 पद आपके जो जारी किए गए हैं ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जारी किए गए हैं, 2 पोस्ट आपका पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए जारी किए गए हैं। नेक्स्ट जो आपका पोस्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जारी किया गया एकेडमिक पे लेवल 10, मिनिमम आपका स्टार्टिंग हो जाता है 57,700 से आपका स्टार्टिंग है। School of agriculture and allied science के अंतर्गत 2 पोस्ट हैं आपका जो कि डिवाइड किए गए हैं, एक पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए है, एक ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए है। नेक्स्ट आपका school of arts and communication language में ड्राइंग एंड पेंटिंग के अंतर्गत 1 पोस्ट है for the post of SC के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। एंड इंग्लिश में आपका 2 post divide, total number of post 3 है, इसमें 2 पोस्ट अनरिजर्व के लिए है एंड एक पोस्ट आपका ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। हिंदी में भी आपके पद जारी किए गए हैं, 2 पोस्ट हैं, एक पोस्ट आपका ओबीसी के लिए, एक पोस्ट अनरिजर्व के लिए। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में आपके पद जारी किए गए हैं, टोटल वैकेंसी एक है। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में आपके 2 पोस्ट जारी किए गए हैं। इस तरीके से संस्कृत में डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत में 4 पद जारी किए गए हैं, 2 पोस्ट आपका अनरिजर्व के लिए, एक एससी के लिए है, एक ओबीसी के लिए है। स्कूल ऑफ कॉमर्स में 3 पद जारी किए गए हैं, एक पोस्ट आपका इसमें अनरिजर्व के लिए रखा गया है, एक ओबीसी के लिए एंड एक ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए रखा गया है। स्कूल ऑफ अर्थ में साइंस में आपका defence strategy geo political and study में 6 पद जारी किए गए हैं, इसमें आपका general and S C, S T, O B C, E W S candidate के लिए पद जारी किए गए हैं। दो पोस्ट ओबीसी के लिए। जियोग्राफी में दस पद हैं आपका, इसमें तीन पोस्ट आपका अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, बाकी आपका S C, S T and O B C में तीन पद हैं और आपका E W S, P W B D candidates के लिए भी पद जारी किए गए हैं। Remote sensing and G I S application में वन पोस्ट है। स्कूल ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत एजुकेशन एंड फिजिकल एजुकेशन में एजुकेशन में पंद्रह पद जारी किए गए, तीन पोस्ट अनरिजर्व के लिए है, एससी के लिए पाँच पद हैं, एसटी के लिए एक पद है, चार पोस्ट ओबीसी के लिए है, दो पोस्ट आपका ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए है। फिजिकल एजुकेशन में तीन पद जारी किए गए हैं, वन पोस्ट आपका अनरिजर्व के लिए है एंड वन पोस्ट आपका ईडब्ल्यूएस वो ओबीसी के लिए रखे गए हैं। नेक्स्ट पोस्ट आपका जो जारी किया गया है school of engineering and technology के लिए आपका computer science and engineering, information technology, mechanical engineering, instrumentation engineering में एक एक पद जारी किए गए हैं। नेक्स्ट आपका ह्यूमैनिटी एंड सोशल साइंस के अंतर्गत दो पद जारी किए गए हैं। इकोनॉमिक्स में आपका असिस्टेंट ऑफिसर के लिए आठ पद जारी किए गए हैं। हिस्ट्री में आपका दो पद जारी किए गए हैं। नेक्स्ट आपका फिलोसफी में टू पोस्ट हैं, साइकोलॉजी में वन पोस्ट है, सोशोलॉजी में चार पद जारी किए गए हैं, सोशल वर्क में तीन पद हैं, पॉलिटिकल साइंस में वन पोस्ट है, स्कूल ऑफ लाइफ साइंस में बॉटनी में सात पद जारी किए गए हैं, माइक्रोबायोलॉजी में दो पोस्ट हैं, बायोटेक्नोलॉजी में वन पोस्ट है, हिमालयन एक्वाटिक एंड बायोडाइवर्सिटी में टू पोस्ट हैं, जूलॉजी में आपका डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी में पाँच पद जारी किए गए हैं, बिजनेस मैनेजमेंट में आपका वन पोस्ट है, टूरिज्म में वन पोस्ट है, होटल मैनेजमेंट में आठ पद हैं एंड फिजिकल केमिस्ट्री में वन पोस्ट है। इस तरीके से टोटल आपका एक सौ आठ पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। अनरिजर्व के लिए इसमें तीस पद रखे गए हैं, एससी के लिए बाईस पद हैं, एसटी के लिए बारह पद हैं और ओबीसी के लिए इसमें अट्ठाईस पद हैं और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए इसमें बारह पद हैं, चार पद आपका पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए हैं। Tenure post for a fix period as defined by the UGC, professor academic pay level fourteen में आपका योगा के लिए भी पद जारी किया गया है। प्रोफेसर पद पर department of naturopathy and yoga के लिए एक पोस्ट जारी किया गया जो कि आपका अनरिजर्व यानी जनरल कैटेगरी के लिए है। इसके बाद जनरल इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है, नोट दिया गया है जो सभी कैंडिडेट्स के लिए महत्वपूर्ण है, जो भी आवेदन करता है। सबसे पहले नोटिफिकेशन को जरूर ध्यान से पढ़ें, उसके बाद अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं for any post professor, assistant professor व एसोसिएट प्रोफेसर के लिए, then आप एलिजिबल हैं तो आप ऑनलाइन मोड में आवेदन कर सकते हैं। जो भी आगे इसमें नोटिफिकेशन होंगे, हर एक नोटिफिकेशन आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट इसमें जानकारी दिया गया है कि लास्ट मिनट पर वेबसाइट में काफ़ी सारा रश रहता है, ट्रैफिक सोर्सेज रहते हैं और इसमें जिस वजह से कि टेक्निकल इशू होती है तो आप इसमें ईमेल आईडी दिया गया है, आप इसमें ईमेल कर सकते हैं। The applicant form will be entertained through online mode only. हालांकि आपको application are also required to take print out of duly filled online application form and submit self attest hard copy along with the requisite upload certificate document through registered post, speed post and courier by hand on the following university address. आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करके उसके बाद ऑफलाइन मोड में भी आपका जो आपने प्रिंट करा है फॉर्म फिलअप का self attest hard copy and आपका जो सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट है आपको वो भी पोस्ट करना है, स्पीड पोस्ट कुरियर या बाय हैंड आप सबमिट कर सकते हैं। इसकी जो जानकारी दिया गया है 10 मार्च 2023 फ्राइडे तक आपको 4 बजे से पहले सबमिट करने हैं। Candidate are required to mention advertisement number, advertisement date, name of the post and department, subject apply for on the top of envelope. Address की जानकारी दिया गया, address for the correspondence, recruitment cell, first floor, administrative building, HNB Garhwal University, Srinagar, Garhwal district, Pauri Garhwal, Uttarakhand. The university shall not be responsible for any postal delay and document received after the last date of submission. 30/1/2023 clearly mention किया गया है, 4 बजे से पहले आवेदन करना है, फ्राइडे 10 मार्च 2023 से पहले। बात करें ऑनलाइन फॉर्म फिलअप इसकी जो है last date of final submission of online form fill up application इसकी 2 मार्च 2023 है। नेक्स्ट उसकी एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 1000 रुपीज़ रखी गई है। For SC ST PWBD candidate के लिए, वुमन एंड एप्लीकेंट के लिए इसमें 500 रुपये फीस रखी गई है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए unreserved OBC WS category के लिए 500 रुपये रखी गई है। SC ST PWBD category and women applicant के लिए नील रखी गई है। नेक्स्ट उसमें फीस संबंधित जानकारी दिया गया है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, the qualification and experience required for teaching post will be as per the UGC regulation on minimum qualification for the appointment of teachers and other academic staff in university and colleges and measure for the maintenance of standard in higher education 2018 and its subsequent amendment including University Grant Commission minimum qualification for appointment of teacher and other academic staff in university and college and other measure for the maintenance of standard in higher education 2021 date 11 October 2021। Useful link दी गई हैं यूजीसी रेगुलेशन संबंधित एंड यूनिवर्सिटी वेबसाइट संबंधित। तो पूरा कंप्लीट पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम group Uttarakhand open learn, साथ ही Facebook group Uttarakhand open learn पर अवेलेबल है। जिन भी कैंडिडेट्स ने ज्वाइन नहीं करा है जरूर ज्वाइन करें। तमाम जितने सारे उत्तराखंड के अंतर्गत भर्ती विज्ञापन जारी किए जाते हैं आप सभी लोगों को वो सारी जानकारी वहीं पर प्रदर्शित की जाती है। तो जानकारी के लिए आपके साथ ये भी साझा कर दें, मॉर्निंग वाली वीडियो में भी आप सभी लोगों के साथ साझा करी थी कि हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय के अंतर्गत आपका नियुक्ति अधिसूचना जारी किया गया 25/1/2023 में। इसमें आपका शैक्षणिक पदों हेतु भर्ती विज्ञापन जारी किया गया जो मैंने आप सभी लोगों के साथ शेयर कर दिया है। विश्वविद्यालय के विभिन्न शैक्षिक विषय विभागों में आपका आचार्य, सह आचार्य एवं सहायक आचार्य के शिक्षक पदों पर सीधी भर्ती हेतु नियुक्ति हेतु अह उम्मीदवारों से इससे निर्धारित आवेदन पत्र पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों का विवरण, आवेदन की विस्तृत जानकारी व शर्तें आप विश्वविद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट पर दी गई हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। और नेक्स्ट उसमें कुल सचिव के लिए भी पद जारी किए गए हैं। कुल सचिव के लिए वेतन लेवल 14 पर सीधी भर्ती होगी। प्रतिनियुक्ति के माध्यम से नियुक्ति हेतु योग्य एवं उच्च प्रेरित ऐसे अभ्यर्थी जो कि क्षमता एवं सफलता का ट्रेड रिकॉर्ड रखते हो वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको जानकारी के लिए बता दें कि ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 2 मार्च 2023 है और हार्ड कॉपी सबमिट करने की जो लास्ट डेट है 10 मार्च 2023 है। नेक्स्ट रजिस्ट्रार के अंतर्गत जो पोस्ट आपका जारी किया गया है पे लेवल 14 के अकॉर्डिंग उसमें जानकारी दिया गया है। आपका वन पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, टेन ईयर पोस्ट होगा ये आपका, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है डेपुटेशन बेसिस पर 5 ईयर के लिए और till attaining the age of 62 year whichever is earlier. तो last date of apply online की जानकारी दिया गया 2 मार्च 2023 एंड हार्ड कॉपी सबमिशन की इसकी डेट दी गई है 10 मार्च 2023 फ्राइडे। इसके लिए यहाँ पर जानकारी दिया गया है अगर आप रजिस्ट्रार पद के लिए जो इच्छुक आवेदक करता है वो आवेदन करते हैं, अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 1000 फीस रखी गई है and SC ST PWBD candidate के लिए 500 रुपये फीस रखी गई। यहाँ पर आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन संबंधित वो आपका डिजायरेबल क्वालिफिकेशन संबंधित जानकारी दिया गया है। जनरल इंस्ट्रक्शन है, इच्छुक आवेदक करता है वो इसके लिए अगर आवेदन करना चाहते हैं तो सारी जानकारी आपको पहले ऑफिशियल वेबसाइट से रीड करें। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं देन आप आवेदन कर सकते हैं और पीडीएफ की जानकारी आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर अवेलेबल है, चेकआउट कर सकते हैं।
आज की इस वीडियो के अंतर्गत इतना ही। मिलते हैं जल्द आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।